हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग बनाएंगे गर्मी के टाइम ठंडक देने वाला शरबत। वो भी गर्मी के टाइम हमको ठंडक देने वाला शरबत आप एक ही मिनट में बना सकते हो फ्रेंड्स। हम इसका प्रीमिक्स बनाएंगे पहले और इसको आप एक साल तक स्टोर कर सकते हो। उसमें हमको दो चम्मच डाल के बनाना है शरबत। तो एकदम इजी तरीके से आप घर पे बना सकते हो saunf ka sharbat. तो ये प्रीमिक्स मैंने रेडी कर दिया है, इससे हम शरबत बनाएंगे। तो आप पूरा वीडियो मेरा एंड तक देखना ताकि पूरी ट्रिक के साथ मैं बताऊंगी और कैसे स्टोर करना है वो भी मैं बताऊंगी। Yummycook में आपका स्वागत है, मैं हूं Chhaya. यहाँ पे हम चार ही सामग्री लेंगे, उसके साथ बनाएंगे। तो मैंने चार Cup शक्कर ले लिया है, एक Spoon मैंने काली मिर्ची ली है, पंद्रह से बीस मैंने elaichi लिया है और एक Cup मैंने सौंफ लिया है। ये जो मेज़रमेंट है वो आपको जो माप से आप सौंफ लेते हो वैसे ही उसके माप से बनाना है। यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ले ली है और उसके अंदर मैं सौंफ डाल लूँगी। इसको हम तो थोड़ा सा हल्का सा हमको रोस्ट करना है। क्यों? क्योंकि हमको प्रीमिक्स बनाना है और पूरे साल तक रखना है, तो इसमें मॉइस्चर होगा तो वो निकल जाएगा, तो हमारा प्रीमिक्स पूरे साल ऐसे का ऐसा ही रहेगा। इसके अंदर मैंने elaichi डाल दी है, इसको भी हम दो मिनट के लिए सौते करेंगे। तो ये आप अगर आपके पास टाइम हो तो ये धूप पे भी आप सुखा सकते हो, लेकिन ऐसे भी कर सकते हो। अभी इसको ठंडा करने के लिए हम रखेंगे। तो मैंने एक प्लेट ली है, इसमें ठंडा करेंगे। तो अभी ये ठंडा हो गया है। अभी हम मिक्सर जार लेंगे। सौंफ हमारे लिए बहुत ठंडक देती है और elaichi भी हमको ठंडक देती है। अभी इसके अंदर हम लोग शक्कर भी डाल देंगे और इसको पीस लेंगे। हमको अच्छा वाला पाउडर बनाना है तो इसको अच्छे से पीसना है। तो ये मैंने रेडी कर दिया है, आप देख सकते हो। अभी इसको छन्नी की मदद से हम छानेंगे ताकि इसका जो बड़ा बड़ा दाना होगा शक्कर का और सौंफ का वो हमको नहीं चाहिए, तो हम इसको छान लेंगे। इसको पाउडर ही बनाना है हमको। तो ये मैंने छान लिया, थोड़ा बचा है उसको भी हम वापस मिक्सर जार में लेंगे और जो शक्कर बची है वो भी इसके अंदर ऐड करेंगे और काली मिर्ची ये डाल के हम वापस पीस लेंगे। इसको वापस हम एक बाउल में निकाल देंगे पहले, उसके बाद वापस दूसरा भी हम छान लेंगे।
तो हमको सारा छान के ही लेना है। अभी ये प्रीमिक्स हमारा रेडी हो गया है। तो हमको कैसे स्टोर करना है मैं बताऊंगी उसको। पहले इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि पूरा हमारा जो मसाला है वो एकदम बढ़िया से अंदर मिक्स हो जाएगा। उसके बाद हम लोग कांच की बॉटल लेंगे। कांच की बॉटल सूखी होनी चाहिए, वो आप ध्यान में रखना। उसमें हम डाल देंगे अच्छे से, प्रेस करके डालना है और फिर अपने को ढक्कन फिट कर देना है। तो वैसे ही हम स्टोर करके रख सकते हो। कभी भी कोई गेस्ट आता है तो आप दो चम्मच डाल के आप शरबत बना सकते हो फ्रेंड्स। ये मैंने दो चम्मच पाउडर डाल दिया है दोनों ग्लास में। अभी एक में मैं पानी वाला शरबत बनाऊंगी, तो यहाँ पे मैं पानी ऐड करूँगी और उसके बाद तो बर्फ़ के टुकड़े डाल देंगे ताकि एकदम ठंडा लगेगा हमको। तो ये हमारा saunf ka sharbat रेडी हो गया है। अगर आप पानी में पीना चाहते हो तो अभी दूध के साथ हम दिखाएंगे। तो मैं यहाँ पे एक गिलास भर के दूध ले लूँगी, इसके अंदर डाल देंगे, इसको मिक्स कर देंगे और दो बर्फ़ के टुकड़े डाल देंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपके पास प्रीमिक्स हो तो आप फटाफट ये शरबत बना सकते हो। लुक वाइज बढ़िया है। गर्मी के टाइम हमको कुछ ठंडा चाहिए तो आप ये बना के रखो और आसान से आप एंजॉय कर सकते हो इसको। कोई गेस्ट आता है तो फटाक से ये बना सकते हैं हम लोग। तो एकदम बढ़िया और टेस्टी ऐसा हमारा शरबत रेडी है। फ्रेंड, इतना बढ़िया हमने शरबत बनाया तो मेरी चैनल पे नए हो और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को क्लिक करना और अगर मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करना, कमेंट करना और फ्रेंड के साथ शेयर करना। Thank you.